नमस्कार दोस्तों, success mantra by Deepak Rai YouTube channel पर मैं दीपक राय फ्रॉम इलाहाबाद आप सभी छात्रों का फिर से हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज के टेस्ट पेपर में मैं दोस्तों आप लोगों के लिए लेकर आया हूं उत्तर प्रदेश सामान्य अध्ययन से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जैसा कि आपको पता है कि आपका जो जीएस का 50 क्वेश्चंस का पेपर होगा और हर 50 क्वेश्चन में हर एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, उसमें आपका उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से भी चार से पाँच प्रश्न बनते हैं, तो इसको भी देखना है, बहुत ही ज़रूरी है। और आप में से कई छात्रों ने कहा था कि सर यूपी स्पेशल के भी क्वेश्चंस बनाइए, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ उत्तर प्रदेश विशेष पर ये टेस्ट पेपर। तो वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहे। तो चलिए देखते हैं आज के टेस्ट पेपर में कैसे क्वेश्चंस हैं और कितना आप अटेम्प्ट करते हैं और कितना आपको नहीं आता है, ये लास्ट में आप ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये रहा आज का आपका टेस्ट पेपर जो कि आधारित है उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान पर। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए देखते हैं आज के कैसे क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन देखिए, अमीर खुसरो का जन्म हुआ था। ये यूपी स्पेशल में बहुत बार पूछा जाता है, यूपी ट्रिपल एस सी में पूछा गया है और साथ ही साथ जो यूपी पीसीएस एग्जाम होते हैं कई बार क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप सोचिए, अमीर खुसरो का जन्म हुआ था। देखिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं, एटा, कासगंज, आगरा, फैजाबाद। तो यहाँ मैं आपको इसका डिटेल बता दूँ कि जब कासगंज जिला नहीं बना था और पूर्व में जो इसके आंसर किताबें, जो पहले किताबें छपी थी उसमें इसका राइट आंसर लिखा होगा एटा। तो मैक्सिमम स्टूडेंट ने एटा ही सोचा होगा, जो अब चेंज हो गया है, एटा को ही काट कर एक अलग जिला बनाया गया है कासगंज। और ये यूपी ट्रिपल एस सी की भर्ती में पूछा गया था और ये दोनों ऑप्शन थे। और जब यूपी ट्रिपल एस सी ने आंसर की जारी की तो उसमें कासगंज को सही माना गया है। तो अमीर खुसरो का जन्म ऑप्शन बी कासगंज। एटा पहले था, कासगंज बनने के बाद जब ये हो गया तो वो पार्ट कासगंज में चला गया, इसलिए इसका राइट आंसर अब हो गया है कासगंज। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है। ऑप्शन ए चमेली, ऑप्शन बी कमल, ऑप्शन सी गुलाब या ऑप्शन डी पलाश, या इसको टेसू भी कहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है आंसर डी पलाश, राजकीय पुष्प। अगला क्वेश्चन देखिए तीसरा, उत्तर प्रदेश का राज, राजकीय पक्षी है। Option A more, option B Koel, option C Saras, option D कबूतर। राइट आंसर ऑप्शन सी सारस।
उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष थे, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इसका राइट आंसर सोचिए आप, मैं बता रहा हूँ। ऑप्शन देखिए दिया हुआ है, पहला है मदन मोहन शर्मा, दूसरा option B Nafiqul Hasan, option C Purushottam Das Tandon या ऑप्शन डी आत्माराम गोविंद खरे। तो दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन सी पुरुषोत्तम दास टंडन उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? तो इसमें चार ऑप्शन है, चार में तीन तो रहे हैं, एक नहीं है, वो ऑप्शन आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी नित्यानंद स्वामी नहीं रहे हैं, जबकि गोविंद वल्लभ पंत, टी एन सिंह, रामनरेश यादव मुख्यमंत्री रह चुके हैं उत्तर प्रदेश के। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना संग्रहालय है। उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना संग्रहालय ऑप्शन ए में आपका है राजकीय संग्रहालय लखनऊ, राजकीय संग्रहालय मथुरा, राजकीय संग्रहालय झांसी या इनमें से कोई नहीं। तो छठवें का राइट आंसर है आपका राजकीय संग्रहालय लखनऊ। अगला क्वेश्चन देखिए सातवां, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद है। तो उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद आपका चार ऑप्शन है मेरठ, बुलंदशहर, लखनऊ या गोरखपुर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी लखनऊ। आठवां क्वेश्चन देखिए, उत्तर प्रदेश का प्रथम सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है। प्रथम सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी ऑप्शन आपके चार ऑप्शन लखनऊ, गौतम बुद्ध नगर, कानपुर या इलाहाबाद। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी गौतम बुद्ध नगर। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान स्थित है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछा जाता है बार बार। तो चार ऑप्शन बरेली, कानपुर, अलीगढ़ या झांसी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बरेली। दसवां क्वेश्चन देखिए, भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आप में से मैक्सिमम छात्रों को ये पता होना चाहिए जो पिछले एग्जाम दिया होगा उन्होंने। तो राइट, इसमें चार ऑप्शन है लखनऊ, कानपुर, आगरा, झांसी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी कानपुर। ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, भारतीय सब्जी शोध संस्थान स्थित है, ये भी पूछा जा चुका है। तो इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए वाराणसी में भारतीय सब्जी शोध संस्थान स्थित है। ये देखिए, उत्तर प्रदेश अप्रवासी दिवस मनाया जाता है, यानी उत्तर प्रदेश का जो एनआरआई दिवस मनाया जाता है वो कब मनाया जाता है? 9 दिसंबर, 9 जनवरी, 9 फरवरी या 9 मार्च। तो राइट आंसर इसका है ऑप्शन बी 9 जनवरी को उत्तर प्रदेश अप्रवासी दिवस मनाया जाता है।
उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की कुल संख्या है, तो उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की कुल संख्या है, चार ऑप्शन है ए बी सी डी, तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी, ठीक है, 404 कुल विधानसभा सीटें हैं। इसके बाद देखिए जनगणना, ये भी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, जनगणना से यूपी जनगणना से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो जनगणना 2011 के अनुसार प्रदेश की साक्षरता दर है, तो प्रदेश की साक्षरता दर है, चार ऑप्शन दिया हुआ है, option A B C D, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन आपका C, sixty seven point seventy percent, seven zero percent Uttar Pradesh की जनगणना है के अनुसार, 2000 जनगणना के अनुसार साक्षरता दर है। अगला देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार प्रदेश का औसत जनघनत्व है, प्रदेश का जो औसत जनघनत्व है वो कितना है, तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन 15 का ए, आठ सौ उनतीस प्रति वर्ग किलोमीटर उत्तर प्रदेश का है। ये भारत के परिप्रेक्ष्य में ना सोचिएगा, यूपी का स्पेशल चल रहा है तो यूपी के परिप्रेक्ष्य में ये बता रहा हूँ। सोलहवां देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार प्रदेश का औसत लिंगानुपात है, तो जो प्रदेश का औसत लिंगानुपात है उसमें इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 912 प्रति हज़ार पे, यानी जो लिंगानुपात है 912 प्रति हज़ार पे ये लिंगानुपात है। सत्रहवां क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार प्रदेश में सर्वाधिक एवं कम साक्षरता वाला जिला है, तो सबसे ज़्यादा और सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन देखिए, गौतम बुद्ध नगर एवं श्रावस्ती, मिर्जापुर एवं जौनपुर, आजमगढ़ एवं देवरिया, संभल एवं इटावा। तो इसका राइट आंसर है आपका सत्रह का, सत्रह का आपका है ए, गौतम बुद्ध नगर एवं श्रावस्ती। और यहाँ मैं बता दूं कि गौतम बुद्ध नगर में अस्सी दशमलव वन टू परसेंट, अस्सी दशमलव एक दो प्रतिशत साक्षरता दर है, जबकि श्रावस्ती में छियालीस पॉइंट सेवन फोर परसेंट साक्षरता दर है ओनली। अगला देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है, तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला चार ऑप्शन कानपुर, इलाहाबाद, लखनऊ या वाराणसी। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी इलाहाबाद, सबसे ज़्यादा जनगणना सॉरी जनसंख्या वाला जिला है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? अब देखिए ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं, लोग कला संस्कृति से भी क्वेश्चंस आते हैं। तो ऑप्शन ए है बिरजू महाराज, कथक, बिस्मिल्लाह खान शहनाई, जाकिर हुसैन हारमोनियम या अमजद अली खान सरोद। तो जैसा कि हम जानते हैं कि जाकिर हुसैन जी नहीं है।
अगला देखिए बीसवा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए एवं सही कूट का चयन कीजिए। तो ये कूट वाले भी क्वेश्चंस आते हैं, तो यहाँ मैंने आपके लिए ये बनाया है इस पर, इस प्रकार के पैटर्न भी, ताकि हर प्रकार के पैटर्न मैं आप लोग के सामने ला सकूँ और जिससे आपको परीक्षा का पैटर्न समझने में आसानी हो। तो यहाँ देखिए सूची एक है, सूची दो है। सूची एक में दिया हुआ है कि बिरहा का राइट मिलान करना है, तो बिरहा का ये देखिए भोजपुर दिया हुआ, कजरी, अवधि, मल्हार, ब्रजी, रसिया, कौरवी। तो ए बी सी डी दिया हुआ है, आपको इसे मिलाना, ए का क्या होगा, बी का क्या होगा, सी का, डी का। तो ये चार ऑप्शन आपके दिए हुए हैं ए बी सी डी करके। तो ए का दो, बी का वन, सी का चार या डी का थ्री। तो इसको ऐसे रीड करेंगे। तो बीसवें का जो राइट आंसर है आपका आंसर नंबर डी, ये सीरियल से ही लगा हुआ है, वन टू थ्री फोर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र का है? ये भी क्वेश्चन पूछा जा, जा चुका है कई बार। तो ब्रज क्षेत्र का जो लोक नृत्य है वो है आपका चरकुला नृत्य, 21 का सी। अगला देखिए, तानसेन का मकबरा कहाँ है? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो तानसेन का मकबरा मैक्सिमम छात्र आप जानते होंगे, जिनको नहीं पता है वो जान ले आज। तानसेन का मकबरा है आप, मकबरा आपका है ग्वालियर में, 22 का ऑप्शन बी। तेईसवा देखिए, जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? तो चार ऑप्शन है, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक या अकबर। तो इसका राइट आंसर है आपका फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर नगर की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, किस नगर को भारत का सिराज कहा जाता है? ये भी कई बार कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। तो ऑप्शन में आपका देखिए वाराणसी, आजमगढ़, फैजाबाद या जौनपुर। इसको जौनपुर पढ़िएगा, टाइपिंग मिस्टेक है। तो 24 का राइट आंसर है ऑप्शन आपका डी, जौनपुर को भारत का सिराज कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए पच्चीसवां भी है, लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ है? जो उनकी कब्र है उनको भारत में ही दफनाया गया था। तो ये क्वेश्चन भी जीएस में आता है यूपी स्पेशल में। तो इसमें देखिए चार ऑप्शन है, गोरखपुर, गाजीपुर, बलिया या लखनऊ। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस की जो कब्र है वो स्थित है गाजीपुर में। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और भी जो आपके कमेंट सुझाव हो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और कई छात्रों के ये क्वेश्चन भी है कि सर हिंदी में कैसे क्वेश्चन आएंगे, तो मैं आप लोग को ये बता दूं कि बहुत से छात्र कंफ्यूज है कि हिंदी परिज्ञान और लेखन में क्या आएगा। तो एक बार आप एडवर्टीजमेंट जाकर पढ़ लीजिए, पॉइंट बारह पे जो सिलेबस लिखा उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि आपकी दो घंटे की वस्तुनिष्ठ परीक्षा होगी। तो सभी क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे, रिटन क्वेश्चन नहीं आएगा। अगर आपको डाउट है तो एडवर्टीजमेंट एक बार फिर से खोल के पढ़ लीजिए, जहाँ पे आपके डाउट क्लियर हो जाएं। तो सारे क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ आएंगे। एक छात्र ने कमेंट किया था कि आपको कुछ नहीं आता है, आप बेवकूफ़ बना रहे हैं। तो उस छात्र को मैं बताना चाहता हूँ, जाओ यार पहले एडवर्टीजमेंट पढ़ लिया करो, तब कुछ कमेंट किया करो तो अच्छा लगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, और जो नेक्स्ट वीडियो होगी और भी इंटरेस्टिंग होगी और भी अच्छे क्वेश्चन लाऊंगा। आपका बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, बहुत अच्छे आप लोगों को टेस्ट काफ़ी सराहनीय बता रहे हैं आप लोग। तो इसी के साथ ही आज की वीडियो में इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो जल्द ही अपलोड करूंगा, तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ साथ। और बस ईश्वर करे आपका दिन शुभ हो।